Hello everyone, welcome to my kitchen. Friends, आज हमारे किचन में बनने वाली है बिल्कुल रेस्टोरेंट और ढाबा स्टाइल से भी अच्छी मटर पनीर की सब्ज़ी, जिसे आप बहुत ही सिंपल तरीके से घर में बना सकते हैं और सिर्फ उन्हीं सब चीज़ों से जो हर किसी के घर में सारे इंग्रेडिएंट्स मौजूद होते हैं। और ये बनाना इतना आसान है, कोई भी इसे बहुत ही सिंपल तरीके से घर में बना सकता है। फिर आइए बिना देर किए हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं मटर और पनीर। तो ये मटर हमने लिए हैं जो 300 ग्राम मटर थे, जिन्हें हमने छिलके को निकाल लिया है, और पनीर भी हमारी साढ़े तीन सौ ग्राम है जो हमने घर में ही बनाई है। तो बस मटर को हम साइड में रखते हैं और पनीर को भी। और चलिए एक लेते हैं बोल। बोल में हमें कुछ चीज़ों को इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। तो इसमें हमने लिया है सात आठ आप लहसुन की कलियाँ ले लीजिए, थोड़े से अदरक के टुकड़े, आठ से दस काजू इसमें हम डाल लेंगे। आप चाहें तो टुकड़े वाले काजू भी ले सकते हैं। एक बड़ी प्याज जिसे इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में हमने कर लिए हैं। छोटी प्याज हो तो दो लीजिए, और पाँच से छः लाल मिर्च। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो लाल मिर्च कम कर सकते हैं। ये हमारी मिर्च बहुत तीखी नहीं है, इसलिए हमने इसमें पाँच छः ले ली है। सारी चीज़ों को डालने के बाद ऊपर से हम एक कप गर्म पानी इसमें डालेंगे कि ताकि सारी चीज़ें इसमें डूब जाएं। और ये प्रोसेस करना है आपको सब्ज़ी बनाने से पंद्रह बीस मिनट पहले, ताकि इसमें ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से फूल जाएं और तब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे, तब ये सब्ज़ी आपकी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए हमारी चीज़ें फूल चुकी हैं और इधर हमने फ्लेम पर रख दिया है कढ़ाई। इसमें डालेंगे कम से कम five tablespoon mustard oil, mean सरसों के तेल। सरसों के तेल में फ्रेंड्स बनाएंगे तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। जब तेल हमारी गर्म हो जाती है तो इसमें हम अपनी पनीर को डाल देंगे। पनीर को हमें हल्का सा बस सुनहरा कलर में कर लेना है, गुलाबी कलर का। बहुत अधिक इसे हमें नहीं लाल करना है। और ये घर की पनीर है तो बहुत ही सॉफ्ट है। कुछ मार्केट्स की पनीर भी होती हैं जो बहुत ही सॉफ्ट होती हैं। तो बस इस तरह से हल्के हल्के हाथों से हम इसे घुमाते हुए हल्का लाइट पिंक कलर कर लेंगे। लेकिन काफ़ी लोगों को पनीर इसमें फ्राई करके भी अच्छी नहीं लगती है तो वो बिना फ्राई के भी बना सकते हैं। तो पनीर हमारी फ्राई हो चुकी है। इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे तेज़पत्ता, दो हरी इलायची, एक दालचीनी की स्टिक, पाँच छः लौंग, एक चम्मच खड़ा जीरा और थोड़ी सी जावित्री। सारे खड़े मसाले डालने के बाद जब ये हमारे मसाले जल जाएंगे तो हमने देखिए जो स्टार्टिंग में काजू प्याज सब फुलाई थी उसको हमने पीस लिया है और इन सारे मसाले को हम अच्छी तरह से डाल लेंगे। इससे आपकी ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनेगी, बिल्कुल जैसे रेस्टोरेंट में बनाते हैं या फिर ढाबा में बनाते हैं, शादी पार्टी वाली भी जो सब्ज़ी बनती है इसी ढंग से वो लोग बनाते हैं। तो इस तरह से सारा डालने के बाद आप थोड़ा सा पानी भी ऊपर से उसमें डाल दीजिए। और अब हम ड्राई मसाले यूज़ करेंगे। तो एक चम्मच हमने लिए हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच लेंगे काली मिर्च पाउडर। और इसमें अगर आप लाल मिर्च नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ। इसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, और एक चम्मच डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च। तो अगर थोड़ा सा रेस्टोरेंट स्टाइल बनाना चाहते हैं तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। ये तीखी नहीं होती है, बस इसका कलर और लुक थोड़ा अच्छा आ जाता है। स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे और इसके बाद सारे मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हमें बस दो से तीन मिनट तक पकाना है, जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाए। ये सारे मसाले आप लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाइएगा, तभी आपकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी, वरना हाई फ्लेम पर तो ये बहुत जल्दी पक जाएँगे, लेकिन आपकी ग्रेवी जलने का भी चांस होता है और ये ड्राई भी हो जाते हैं। तो इस तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पे आपकी ग्रेवी धीरे धीरे बहुत ही अच्छी पकेगी। तो देखिए इसमें ऑयल ऊपर सेपरेट हो चुका है, इसका मतलब कि हमारे ये मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब इसमें हमने जो मटर रखी थी, इसे हम डाल देंगे। और मटर डालने के बाद इसे भी हमें पकाना है। तो बस सारे मसालों में अच्छी तरह से मटर को मिक्स कीजिए और इसमें हम ढक देंगे दो से तीन मिनट तक ताकि हमारे मटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ। तो इस तरह से अगर आप सब्ज़ी बनाते हैं तो बिल्कुल शादी, पार्टी, रेस्टोरेंट सब सब्जियों को ये फेल कर देगी और जो भी खाएगा वो तो ज़रूर एक बार पूछेगा कि कैसे आपने ये सब्ज़ी बनाई। इसके बाद जब हमारे मटर पक जाएँगे और ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो दो टमाटर की हमने प्यूरी बना ली है। प्यूरी बनाकर आप डालेंगे तो इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा और इस तरह से आपकी जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी अच्छी भी होती है। क्योंकि इसमें सारी चीज़ें जो ग्राइंड करके हम डालते हैं ना तो इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। तो इस तरह से बस टमाटर को डालने के बाद इसे मिलाइए और दो से तीन मिनट तक टमाटर को भी हम इसमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही ढककर पका लेंगे, ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। और फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिएगा और सबके साथ शेयर भी। बस अब इस स्टेज पे हम डालेंगे एक चम्मच इसमें गरम मसाला, क्योंकि ये सब्ज़ी बिना गरम मसाले की तो बन ही नहीं सकती है। उसका स्वाद और फ्लेवर इसमें रहना बहुत ही ज़रूरी है। अब गरम मसाला डालने के बाद अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें मसाले अच्छी तरह से सारे मसालों में मिल जाए। और अब इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे दो चम्मच घर की ही दूध की मलाई हमने ली है। अगर आप चाहें तो मार्केट वाली फ्रेश क्रीम भी इसमें डाल सकते हैं। बस दो बड़ी चम्मच हम इसमें ये मलाई डाल देंगे और इसके बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। क्योंकि ये थोड़ी सी सब्ज़ी रिच बनती भी है, तभी इसका टेस्ट और फ्लेवर उतना अच्छा आता है। क्योंकि बहुत सिंपल तरीके से बनाइएगा तो आपकी रेस्टोरेंट और ढाबा स्टाइल नहीं बनेगी, चाहे शादी पार्टी लायक। इस ढंग से नॉर्मल अगर आप कभी भी कोई मेहमान आता है या कोई फेस्टिवल है तो इसमें आप इस तरह से बना सकते हैं। बस इसे दो मिनट तक ढक देंगे ताकि मलाई भी अच्छी तरह से इसमें पूरी अच्छी तरह से घुल जाए। और ये देखिए ऑयल भी सेपरेट सारे हो चुके हैं और अब इसमें हमारी लगभग सारी चीज़ें पक चुकी हैं।
बस इस स्टेज पर अब हमें अपने पनीर को ऐड करना है। तो पनीर तो सॉफ्ट है, इसलिए आप लास्ट में ही हमेशा ऐड कीजिए, क्योंकि स्टार्टिंग में ही बहुत जल्दी आप पनीर ऐड कर देंगे तो टूटने लगते हैं। बस पनीर डालने के बाद इसे अच्छी तरह से हम इसमें मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे भी एक बार ज़रूर विज़िट कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ उसमें मिलेंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं बहुत अच्छी अच्छी और भी रेसिपीज़ की इसमें लिंक दे दूँगी, एक बार ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाइए और फॉलो कीजिए। और देखिए पनीर को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद बस इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। और अगर आप चाहते हैं इसमें ग्रेवी थोड़ी सी बढ़ाना तो इसमें आधा कप या एक कप गर्म पानी डालिए। और अगर नहीं चाहते हैं ग्रेवी तो बस इसमें स्किप कर दीजिए पानी को। तो हमने थोड़ी सी इसमें पानी डाली है गरम। गरम पानी डालने से ना आपकी सब्ज़ी का कलर बहुत ही अच्छा रहता है और जल्दी पक भी जाते हैं। तो बस इसे ढककर दो मिनट तक और पका लेंगे। और लीजिए आपकी बहुत ही टेस्टी मटर पनीर की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। ऊपर से फ्रेश धनिए की पत्ती को डालिए और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप चाहें तो इसे पुलाव के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ, पराठे के साथ, कुछ भी। तो इस तरह से आप बहुत ही इजी प्रोसेस से और सिंपल तरीके से घर में मटर पनीर बना सकते हैं और सभी को काफ़ी पसंद आएगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कीजिएगा और सबके साथ शेयर भी और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे सबसे पहले पहुँचे। और फ्रेंड्स, कैसी लगी ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा और हमारे चैनल पे एक बार ज़रूर विज़िट कीजिए।